नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से बिहार कार्यालय परिचारी भर्ती हेतु नोटिस जारी कर दिया गया है। नोटिस आप यहां से देख पाएंगे सूचना पट पे। सबसे पहले बता दें दोस्तों कि बिहार सरकार हमेशा नए अभ्यर्थियों को धोखा देती आई है और इस बार भी फिर से धोखा मिला है। तो देखिएगा यहाँ पे नोटिस मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। देखिए इकतीस तीन दो हज़ार तेईस को ये नोटिस आई है परिचारी भर्ती से जुड़ा हुआ। तो मैंने पहले से ही ओपन करके रखा है, इसको आप देख पा रहे होंगे। बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से निकाला गया है कि कार्यालय परिचारी परिचारी विशिष्ट के पदों पर नियुक्ति से संबंधित इकतीस तीन दो हज़ार तेईस को ही यह नोटिस जारी की गई है। तो ग्रुप डी भर्ती से जुड़ा हुआ बार बार बिहार सरकार नए कैंडिडेट को धोखा देती है। जो बच्चे अभी अठारह साल, बीस साल, बाईस साल के हुए हैं, उन लोगों को घर पे बैठा के रखेगी और जो पुराने कैंडिडेट थे, जो जिनको घर में बैठने का टाइम उम्र हो गया है, उन लोगों को नौकरी देगी। तो यही बिहार सरकार का ये सब चलता रहता है। तो देखिए उसी से जुड़ा हुआ एक नोटिस आया है वैकेंसी से जुड़ा हुआ, जो कि आप ऑनलाइन कर पाएंगे चौदह दो दो हज़ार या सॉरी दस चार दो हज़ार तेईस से लेकर एक पाँच दो हज़ार तेईस के बीच आप ऑनलाइन कर पाएंगे। मैट्रिक पास और आठवीं पास दोनों के लिए दिखाया गया है। तो मैं इसको पूरा पढ़ के आपको दिखाऊंगा और आपको समझ में आ जाएगा कि ये कौन से लोग भर सकते हैं, कौन नहीं भर सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि भ्रामक होंगे, ये करेंगे वो करेंगे, ये लोग भर सकते हैं वो लोग भर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। देखिएगा क्या क्या है। तो यहाँ पे मैं क्लियर कर दूंगा एक एक चीज़ का। तो देख सकते हैं, राज्य में कार्यालय परिचारी परिचारी विशिष्ट की रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति की प्रक्रिया के संबंध में माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा सी डब्ल्यू जे सी यानी केस नंबर इतना, ठीक है, और केस नंबर ये, केस नंबर ये, केस नंबर ये, तो ये सब जो केस चल रही थी कार्यालय परिचारी भर्ती से जुड़ा हुआ, जो कि ये वैकेंसी देख सकते हैं दिनांक अट्ठारह बारह दो हज़ार उन्नीस को पारित न्यायालय के आदेश के अनुसार जो दिखाया गया है वो है कि समरूप मामलों में पारित आदेशों के अनुपालन हेतु विभिन्न विभागों जिलों की रिक्तियों को भरने हेतु निर्गत विज्ञापनों के आलोक में पूर्व में आवेदन समर्पित करने वाले आवेदकों की वन टाइम मेश्योर के रूप में बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना द्वारा प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित कर योग्य अभ्यर्थियों की अनुशंसा सामान्य प्रशासन विभाग को बिहार पटना को भेजा जाना है। यानी कि ये जो पहले फॉर्म भरा गया था, देखिए फॉर्म पहले ही भरा जा चुका है, जो कि देख सकते हैं दिनांक चौदह दो दो हज़ार तेईस को सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना में संपन्न बैठक में लिए गए निर्णयों के आलोक में जिलों की रिक्तियों को भरने हेतु जिला द्वारा पूर्व में निर्गत विज्ञापनों में आवेदन समर्पित करने वाले आवेदकों को का ऑनलाइन आवेदन संबंधित जिला स्तर पर प्राप्त किया जाना है। ऐसे सभी संबंधित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वे आयोग की वेबसाइट, जो कि बिहार एसएससी की वेबसाइट है, इस पर लिंक मिलेगा, इस पर आप ऑनलाइन कर पाएंगे दस चार दो हज़ार तेईस से लेकर एक पाँच दो हज़ार तेईस तक। यहाँ पे सबसे क्लियर मैं करने वाला हूँ, देखिएगा क्या क्या और दिया गया है। तो अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन भरे जाने के पश्चात संबंधित जिला द्वारा उक्त अभ्यर्थी के द्वारा पूर्व में प्रकाशित विज्ञापन के विरुद्ध भरे गए आवेदन के आलोक में प्रविष्टियों को प्रमाणित कर आयोग के पोर्टल पर अपलोड किया जाएगा। तदुपरांत आयोग द्वारा संबंधित जिला के माध्यम से सत्यापित किए गए अभ्यर्थियों हेतु प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी। यानी कि अब देखिए, प्रतियोगिता परीक्षा तो आयोजित की जाएगी किन के लिए, तो देखिए जिन जिलों द्वारा दिनांक बारह बारह दो हज़ार बारह यानी कि आज से करीब बारह साल पहले, आठ साल पहले, ठीक है, आठ दो दस एक, हाँ बारह साल पहले जो फॉर्म आई थी, बारह साल ग्यारह साल पहले, वो फॉर्म का परीक्षा अब लिया जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर दिखाया गया है कि 2012 में जो नोटिफिकेशन आई थी, 2012 के पहले उन लोगों का प्रकाशित विज्ञापन किया गया था। उन जिलों में नियुक्ति हेतु उम्मीदवारों की न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता अष्टम यानी आठवीं पास होगी, ठीक है, और उसके लिए क्वेश्चन भी आठवीं स्तर का पूछा जाएगा, यानी एट क्लास का क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो जिन्होंने 2012 से पहले को अब ये फॉर्म भरा था जिला स्तर पे, उन लोगों के लिए ये फॉर्म दिया गया है, ठीक है, ये उन्हीं वही लोग भर सकेंगे, यानी 2012 के पहले, यानी कि समझ जाइए कि अच्छे खासे उम्र वाले लोगों जो रिटायरमेंट के उम्र के होंगे उन लोगों को अब बहाल किया जाएगा, और जो नए कैंडिडेट वो घर में बैठे हैं उनके लिए कुछ नहीं है, ठीक है। तो जिन जिलों द्वारा दिनांक बारह बारह दो हज़ार बारह के बाद जो फॉर्म भरा गया है, कोई एक दो फॉर्म 2022 में भी आई थी कुछ जिलों में जहां रुका हुआ था, तो उन लोगों को भी मौका मिलेगा, ठीक है। तो पश्चात विज्ञापन प्रकाशित किया गया था उन जिलों में नियुक्ति हेतु उम्मीदवार की न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक होगी अथवा इसके समकक्ष उत्तीर्ण होगी, और उनके लिए क्वेश्चन भी दसवीं स्तर का पूछा जाएगा। तो ये दो प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैट्रिक स्तर का और आठवीं स्तर का, और भरने वाले की योग्यता भी आठवीं पास और दसवीं पास होगी। तो जिन्होंने 2012 से पहले फॉर्म भरा है उनके लिए आठवीं है, और जो 2012 के बाद फॉर्म भरे हैं बारह बारह दो हज़ार बारह के बाद, उनके लिए मैट्रिक स्तर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, उनके लिए मैट्रिक की योग्यता रखी गई है। तो ये नए कैंडिडेट के लिए बिल्कुल भी फॉर्म नहीं है। बहुत सारे यूट्यूब चैनल लोग बोलते हैं कि आ गया वैकेंसी, आ गया वैकेंसी, ऐसा कुछ नहीं है, नया वैकेंसी नहीं है, ये पुराना ही है। तो न्यूनतम तथा अधिकतम उम्र सीमा की गणना उस समय जब फॉर्म आई थी उस समय का डेट दिखाएगा कि निर्धारित आयु सीमा के अनुसार ही निर्णय होगा। तो यानी कि जो उस समय 18 वर्ष के थे या 20 साल के थे तो उन्हीं के जो एज था वही एज रहेगा, इसमें एज में कोई बदलाव नहीं किया गया है। इस प्रकार आरक्षण के संबंध में जिलों द्वारा पूर्व में प्रकाशित विज्ञापन में उल्लिखित प्रावधान के अनुसार ही होगी। आरक्षण भी पहले की तरह मिलेगा और विभिन्न जिलों की विभिन्न कोटि की रिक्तियों की संख्या जिलों द्वारा पूर्व में प्रकाशित रिक्तियों के अनुसार होगी। तो अच्छी खासी वैकेंसी थी, आ, उसका नोटिस अभी हमें प्राप्त नहीं हुआ है, प्राप्त होते ही मैं आपको दिखाऊंगा कितना सीट वगैरह था, ठीक है। तो सिलेबस वगैरह इसका कुछ नहीं आया है अभी, जो भी यूट्यूब चैनल पे दिखा रहे हैं वो सब सारे भ्रामक है, उस पर ध्यान मत दीजिएगा। और यहाँ पे सबसे बस क्लियर बात यह है कि ये नया फॉर्म नहीं है, बिल्कुल ये बहुत पहले का फॉर्म है, जो केस चल रहा था, केस रुका हुआ था केस के कारण हाई कोर्ट में, अब वो हाई कोर्ट का फैसला आ चुका है, तो उसी को बहाली करने के लिए परीक्षा आयोजित करेगी बिहार एसएससी। तो ये फॉर्म है, ठीक है। इसके पहले देखिए 2022 में भी एक दो वैकेंसी आई थी बिहार कार्यालय परिचारी भर्ती की, जो कि RojgarBihar.com पे आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि देख सकते हैं कब ऑनलाइन हुआ था। तो ऑनलाइन हुआ था तेईस नौ दो हज़ार बाईस को और लास्ट डेट थी इकतीस तीन दो हज़ार बाईस। और इसमें ए, जो एज वगैरह दिखाई गई थी देख सकते हैं, आ, कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं था। और यहाँ पे male general E W S male candidate के लिए अठारह से सैंतीस वर्ष दिखाया गया था एज, और जनरल ई डब्ल्यू एस फीमेल के लिए अठारह से चालीस वर्ष, E B C E B C के लिए मेल फीमेल के लिए अठारह से चालीस वर्ष, S C S T male female के लिए अठारह से बयालीस साल तक दिया गया था। मैट्रिक पास इसमें भरा गया था। टोटल दो सौ अड़तीस पदों पे ये वैकेंसी आई थी। तो इसमें जिन्होंने आवेदन किया था ये दूसरा है और ये जो नोटिस है ये दूसरा है, ठीक है। इसमें इन लोगों को नहीं भरना है, ये अलग है, दूसरा है। तो इसका वैकेंसी अलग था और वो अलग है। तो इस प्रकार से जो है वैकेंसी आती है तो RojgarBihar.com पे उपलब्ध करवा दी जाती है और चैनल पे वीडियो भी आ जाता है। तो सही जानकारी के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए पल पल की अपडेट के लिए। जैसे ही कोई नई वैकेंसी आती है, जैसा कि आप देखेंगे आप RojgarBihar.com पे बहुत सारी वैकेंसी आपको देखने को मिल जाती है नई नई। देखिए अभी यहाँ पे बिहार पुलिस की नई वैकेंसी जो आने वाली है उसकी पूरी डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। फिर अभी बहुत सारी वैकेंसीज आई हुई है, तो ये सब वैकेंसी जो है ओरिजिनल है, आप यहाँ से देखकर आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।